hello friend, swagat hai aapka Shri Shyam boutique mein. Kaise hain aap? Swasth honge aur mast honge aur acche honge. To friends aaj hum banayenge naira cut kurti ki karenge cutting. To cutting karne se pehle kya hota hai, naap lena ज़रूरी होता है और कपड़े का मेज़रमेंट देखना ज़रूरी होता है। तो ये नाप लिया है मैंने, लंबाई ली है सैंतालीस इंच है इसकी लंबाई तैयार, और तीरा है इसका चौदह इंच, सीना है इसका इकतीस इंच है ब्रेस्ट और साढ़े तैंतीस इंच है चेस्ट, और कमर है इसकी छब्बीस इंच, बाजू है अट्ठारह और बाजू की गोलाई है नौ इंच। तो इसमें हम क्या करेंगे, लंबाई में हम सैंतालीस में डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे तो साढ़े अड़तालीस की कटिंग करेंगे, और उसमें सीना तैंतीस इंच है तो उसमें दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे लूजिंग के लिए, और डेढ़ इंच का लेंगे मार्जिन सिलाई के लिए। और कमर में भी दो इंच की लूजिंग लेंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे सिलाई के लिए। और ऐसे ही उसमें तो कपड़े को हम इस तरह फोल्ड करेंगे, ये देखो लंबाई में डबल करेंगे इस तरह से। और ये मैं बिल्कुल शुरू से बता रही हूँ आपको कैसे कपड़ा फोल्ड करना है और किस तरह से कटिंग करनी है। तो इस तरह से हम पूरा कपड़ा लंबाई में फोल्ड कर लेंगे। और कपड़ा लिया है हमने साढ़े तीन मीटर, क्योंकि इसकी फ्रिल वाली बाजू बनाएंगे हम तो उसमें थोड़ा कपड़ा ज़्यादा लगता है कटिंग में, और वैसे भी लेंथ भी ज़्यादा है सूट की, तो इसलिए तो ये हमने ले लिया, इस तरह से फोल्ड कर लिया है। तो अपनी तरफ है वो खुला हुआ साइड है और इधर की साइड बंद साइड है। तो हम रखेंगे कोटी का नाप लेंगे हम पंद्रह इंच तैयार कोटी करेंगे तो हम इसका नाप लेंगे सोलह इंच पे। ये देखो इस तरह से खुली साइड अपनी तरफ कर लें और बंद साइड इधर की साइड कर लें, और जैसे आपको सही लगे वैसे कर लेना चाहिए। तो मैं इसकी कोटी की लंबाई लूँगी सोलह इंच, पंद्रह इंच में तैयार रखूँगी और एक इंच का मार्जिन हो जाएगा सिलाई के लिए, आधा इंच ऊपर और आधा इंच नीचे। और ये मैं इस तरह से निशान लगाऊंगी सोलह सोलह इंच पे बराबर का, क्योंकि मेरे पास स्केल नहीं है। स्केल था मेरे पास, पता नहीं जब सामान एडजस्ट किया था तो कहाँ पे गया पता ही नहीं चला उसका, लाऊंगी अभी एक दो दिन में। तो इस तरह से निशान लगा लें अच्छे से और इसे सीधे निशान लगा करके इस कपड़े को अलग कर लें।
ये देखो इस तरह से, और इस तरह से हम इंच टेप से ही ये नापेंगे दोबारा। देखो ऊंचा नीचा नहीं है बिल्कुल, और निशान से निशान मिलाकर हम इस तरह से निशान लगा के सीधे इंच टेप की सहायता से और इस कपड़े को अलग कर लेंगे इस तरह से। तो ये हम कट कर लेंगे कपड़ा। एक एक ट्रिक मैं बिल्कुल बारीकी से आपको बताने वाली हूँ कि एक बार मैं ही बताने के साथ ही आपके दिमाग में ऐसा घुस जाए कि आप बेझिझक होकर किसी भी साइज़ का कपड़ा काट सकती हो। और इसे करेंगे हम डबल में फोल्ड। ये हो गई, पहले हमने वैसे मोड़ के डबल किया था और अब ऐसे। तो अब ये हम आगे पीछे का पर्दा दोनों एक साथ काटेंगे। तो अब हम इसमें लगाएंगे निशान। तो तीरा था इसका चौदह इंच, तो हम इसको एक इंच घटा लेंगे क्योंकि हमें थोड़ा सा डीप गला रखना है, ज़्यादा नहीं रखना। तो मैं साढ़े छः इंच पे निशान लगाऊंगी इस तरह से, और साढ़े छः इंच ही मैं आर्म होल का लगाऊंगी क्योंकि अगर मैं सात लगाती हूँ तो वो ज़्यादा बड़ा हो जाता है। अगर हैवी साइज़ होता है तो उसके लिए आप सात पे लगा सकती हैं। तो ये लिया है मैंने निशान। तो इसका चेस्ट है ये तैंतीस इंच। तैंतीस इंच में मैंने दो इंच की लूजिंग दी है ढिलाई के लिए, और डेढ़ इंच में कपड़ा रखूँगी मार्जिन के लिए। तो तो मैं पौने नौ इंच पे निशान लगाऊंगी इसका, और आप ये देख सकते हैं ये डेढ़ इंच मैंने मार्जिन के लिए लिया है। और इसकी कमर है छब्बीस इंच, और ये अंदर की साइड मैंने छः इंच पे निशान लगाया है ये इस तरह से। और ये मैं आर्म होल की गुलाई दूंगी। तो यहाँ पे मैं साढ़े तीन इंच पे निशान लगाऊंगी इस तरह से, और आगे वाले में एक इंच की गुलाई दूंगी और पीछे वाले में डेढ़ इंच की, आधा इंच एक्स्ट्रा की। तो ये देख सकते हो इस तरह हमें गुलाई देनी है। ये आगे वाला पर्दा है इस तरह से, और इसी तरह से मैं पीछे वाले की दूंगी डेढ़ इंच पे इस तरह से। आप ये देखो इस तरह से। और गला हम बाद में बनाएंगे क्योंकि कुछ design बनाऊंगी तो उसके लिए मैं गला अभी नहीं काटूंगी, तो यही मैं कटिंग करूंगी। और इसकी कमर है छब्बीस इंच, दो इंच एक्स्ट्रा।
तो मैं सात इंच पे निशान लगाऊंगी इसका और डेढ़ इंच का रखूँगी मैं मार्जिन इस तरह से, और डेढ़ इंच का मैं मार्जिन रखने वाली हूँ इस तरह से। और ये मैं लगाऊंगी सिलाई का निशान जिस पे मैं सिलाई लगाऊंगी फिटिंग की, और ये जो कपड़ा बचता है अंदर की साइड उसके लिए मार्जिन वाला कपड़ा जो बचता है उसका निशान लगाना। और अब हम कर देंगे इसकी बिल्कुल सिंपल तरीके से कटिंग। तो यही निशान आप देख लें, इसी तरह से कटिंग करेंगे और बहुत अच्छी फिटिंग आती है। और मैं इसको दिखाऊंगी और पहना के भी दिखाऊंगी ये वाली कुर्ती में तुम्हें। तो ये कट गई है इसकी कोटी ऊपर वाली। ये बिल्कुल आसान है और एकदम सीधे तरीके से इसकी कटिंग हो जाती है और बहुत जल्दी सिलती है ये परफेक्ट तरीके से। और आजकल वैसे भी इसका ज़्यादा वो चल रहा है ट्रेंड, तो जिस पे देखो उस पे नायरा कट ही कुर्ती मिल रही हैं। तो ये हम अगले वाला काटेंगे, पिछले वाला हिस्सा, और फिर उसको अंदर वाले को अलग करके फिर हम अगला वाला हिस्सा काटेंगे आर्म होल का, क्योंकि उसमें गहराई लगती है और इसमें नहीं लगती है पीछे वाले में। तो इस तरह से हम उसको निकाल लेंगे अंदर वाले हिस्से को। ये देखो, और ये हमारा यहाँ से थोड़ा सा जुड़ा हुआ रह गया है कपड़ा, तो इसकी हम कर लेंगे कटिंग इस तरह से। और हम इसको रख देंगे अलग और इसे करेंगे हम दोबारा से फोल्ड। और ये हम आगे के पर्दे के लिए आर्म होल में गहराई कर, कटिंग कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से हमने गहराई की कटिंग कर ली है। ये देखो, तो ये हो गया मेरा आगे का पर्दा और वो जो मैंने रखा था वो पीछे का हो गया है। और अब हम काटेंगे नीचे का घेर का पर्दा।
इस तरह से हम बीच में निशान लगा लेंगे कट का, जिससे हमें गला बनाते में और बीच का सेंटर लेते में कोई परेशानी ना हो। और इसको हम रख देंगे अलग। अब हम नीचे के घेर के लिए कपड़ा नापेंगे तो इसे हम फिर से ऐसे ही रखेंगे इस तरह से। ये हमने कपड़ा रख लिया है इस तरह से, उसी तरीके से रखा है, फोल्ड की साइड इधर की साइड और ये खुले हुई साइड अपनी तरफ किनारी वाली। तो इस तरह से हम पंद्रह इंच हटा के और इस तरह से हम ऊपर पंद्रह इंच निकाल देंगे और सैंतालीस इंच पे निशान लगाएंगे और डेढ़ इसमें मैं दो इंच का मार्जिन रखने वाली हूँ। तो फोर्टी नाइन पे हमने निशान लगाया है और इसको हम कर लेंगे इस तरह से डबल फोल्ड, क्योंकि एक आगे के लिए पर्दा कटेगा और एक पीछे के लिए कटेगा। है ना बिल्कुल आसान कुर्ती की कटिंग। और इसको हम नाप लेंगे अच्छे से ताकि ये ऊंचा नीचा ना कटे। तो इसी तरह हम पंद्रह इंच ऊपर निकाल के और फोर्टी नाइन इंच पे निशान लगा के इसे नाप लेंगे पूरे को, और फिर उसके बाद हम कटिंग करने वाले हैं इस तरह से। तो इस तरह से हम एक साथ निशान लगा लेंगे देख के। ये देखो बिल्कुल एक साथ, थोड़ा सा ऊपर नीचे भी होता है तो फिर वो ऊंचा नीचा हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता। तो ये मेरा एक सार हो गया है बिल्कुल फिट। और मैं एक बार और इंच टेप डाल के देख लूँगी। तो ये मेरा बचा हुआ चौंतीस इंच बैठ रहा है। तो ये देखो मैंने चौंतीस इंच पे निशान लगा लिया है और ये मेरा परफेक्ट चौंतीस इंच बैठा है। तो इसको मैं अलग काट लूँगी इस तरह से। ये कुर्ती जितनी देखने में अच्छी लगती है उतनी बनाने में बहुत इजी है और इसमें बिल्कुल सीधी कटिंग करके इसे बिगनर्स बच्चे सभी बना सकते हैं। और इनको मैं कर लूँगी अलग आगे पीछे के पर्दे को। ये देखो इस तरह से बीच से मैं ऐसे दबा के कटिंग कर दूँगी।
और ये जितनी अच्छी लगती है कुर्ती पहनने में और उतनी ही ये सिलने में बहुत इजी है और एकदम आसानी से सिल जाती है। और बाजू हम कल कटिंग करेंगे, जब सिलाई करेंगे तो उसकी भी वीडियो डालेंगे। तो friends आपको मेरी वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे।